Hello everyone, welcome to ACE UPPSC. मेरा नाम वंदना सिंह है। इस वीडियो में हम ये डिस्कस करेंगे कि UPPSC 2022 के लिए हमारी करंट अफेयर की क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, प्रीलिम्स और मेंस का जो करंट अफेयर है वो हमें कैसे प्रिपेयर करना है। तो देखो, हम बात करते हैं कि जो हमारी प्रीलिम्स और मेंस की जो हमारी प्रिपरेशन होनी चाहिए वो एक इंटीग्रेटेड प्रिपरेशन होनी चाहिए कि दोनों प्रिपरेशन को हम जो है साथ में लेके चलें। ऑलमोस्ट जो हमारे जो सोर्सेज हैं वो काफ़ी जो है सेम हो जाते हैं कि जैसे अगर हमें प्री के लिए अगर पॉलिटी में हम लक्ष्मीकांत पढ़ रहे हैं तो हम मेंस के लिए भी वही पढ़ रहे हैं और ये सारी चीज़ें जो है हमारी सेम हो जाती हैं। लेकिन जब आई करंट अफेयर्स की बात आती है तो यहाँ जो हमारी प्रिपरेशन है प्रीलिम्स और मेंस के लिए जो है वो हमें अलग-अलग सोर्सेज यूज़ करने होते हैं। तो प्रीलिम्स के लिए आप जो है करंट अफेयर के लिए अलग सोर्सेज यूज़ करें, मेंस के लिए अलग सोर्सेज यूज़ मत करें करिए सॉरी। तो आ, सबसे बड़ी जो हम गलती बताएं क्या करते हैं कि जो हमारी आईएएस वाली जो मैगजीन्स आती हैं, जैसे हमारी इंसाइट हो गया, विजन हो गया, उसको हम प्रीलिम्स के लिए रेफर करना शुरू कर देते हैं। जो आईएएस वाली, ये this is one of the biggest blunder जो आप क्रिएट कर रहे हो। अगर प्रीलिम्स के लिए आप आईएएस वाली अगर बुक पढ़ रहे हो, आईएएस की मैगजीन्स पढ़ रहे हो, तो आपका जो है करंट अफेयर कभी भी जो है वो आप स्कोर कर ही नहीं पाओगे। करंट अफेयर आप कभी भी स्कोर नहीं कर पाओगे। तो this is a biggest blunder जो आप करने वाले हो एग्जाम में। तो आप जो है आपको प्रीलिम्स के लिए जो है अलग सेट ऑफ जो मैगजीन्स है वो पढ़नी पड़ेंगी, मेंस के लिए अलग पढ़नी पड़ेगी। तो मेंस के लिए जैसे आपका जी एस टू हो गया, जी एस थ्री हो गया, और कुछ हद तक जी एस फोर में जो है आप एग्जाम्पल जो लिखते हो, एस ए हो गया, एस ए में जो एग्जाम्पल लिखते हो, इन सब के लिए जो है आपको करंट अफेयर की ज़रूरत पड़ती है। तो इन सब के लिए आपको करंट अफेयर की ज़रूरत पड़ती है। तो इसके लिए आप जो है कोई भी आप जैसे इनसाइट I S हो गया या फिर विजन I S हो गया, इसकी जो है मंथली मैगजीन आप रेफर कर सकते हो, मंथली मैगजीन। बाकी तो मैंने एक वीडियो बनाया है आ, कि how to prepare for mains के लिए, तो आप उसको देख सकते हो। तो मैंने एक वीडियो बनाया, आप उससे देख सकते हो। आ, तो ये हो गया आपका मेंस का, मेंस का हो गया। प्रीलिम्स के लिए आपको डिफरेंट सेट ऑफ बुक्स पढ़नी होगी। Don't rely on these IAS magazines for prelims, नहीं सॉल्व हो पाएगा। अभी भी एग्जाम का जो पैटर्न है वो काफ़ी जो है पुराने जैसा ही है। क्या करते हैं कि स्टेट, दो स्टेटमेंट है उनको क्लब कर दिया तो आपका लगता है कि बहुत एनालिटिकल जो करंट अफेयर है वो आ रहा है। अगर आपने 2020 का, 2020 का या 2021 का अगर पेपर दिया देखा होगा तो स्टिल जो पेपर है करंट अफेयर है एक दो क्वेश्चन को अगर छोड़ दिया जाए, स्टिल जो पूरा करंट अफेयर है वो पूरा फैक्चुअल है। तो पूरा करंट अफेयर जो है फैक्चुअल है, तो आपको जो है ये अपनी जो प्रिपरेशन है उसमें जो है इस टाइप से जो चेंजेस लाने होंगे। आप जो है you can't rely on Insight I S या विजन I S की मैगजीन्स के ऊपर, you can't rely on these magazines for prelims. अगर आप ये कर रहे हो तो this is the biggest blunder, आपको ये कोई नहीं बताएगा। This is the biggest blunder you are making right now. आप सोचते हो कि हाँ बहुत ऑथेंटिक सोर्सेज हैं, बहुत अच्छे रेनाउंड कोचिंग है, आप पीसीएस का इससे हो जाएगा, तो ऐसा नहीं होगा। देखो बेस्ट सोर्स तो इसका यही है, ACE UPPSC का करंट अफेयर कोर्स ले लो और डेली क्विज जो है Telegram Channel पे, this is free. Daily quiz जो है वो फ्री है। अगर आपने ये दोनों कर लिए तो आपका जो है 98% आई कैन गारंटी 98, 96 टू 98% क्वेश्चन आप यहाँ से कर लोगे। तो ये अ, 84 क्वेश्चन जो है वो कोर्स से आए थे, अ, जो एग्ज़ाम हुआ था आपको 24 अक्टूबर को, तो आप इसको वेरीफाई कर सकते हैं, पीडीएफ होगी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। देखिए बिल्कुल डायरेक्ट ऐसी ही क्वेश्चन आया था, बिल्कुल डायरेक्ट ऐसी ही क्वेश्चन आया था। अब देखिए आप जो है आप कौन सी मैगजीन जो है प्रीलिम्स के लिए रेफर करें। अगर आपको ये कोर्स लेना है तो इट्स गुड, अगर आपको कोर्स नहीं लेना है खुद पढ़ना है तो आप वैसे भी पढ़ सकते हैं। लेकिन अगर ये आप ये कोर्स ले लेंगे, क्योंकि इस कोर्स में जो है आपका पीआईबी और जितने भी आपके न्यूज़पेपर हैं और प्लस 3 मैगजीन्स, इनका जो है इसके जो मोस्ट जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं उन सब का ये कंपाइलेशन है। तो ये जो है इन सब का ये कंपाइलेशन है, तो ये कोर्स ले लिया तो it's more than sufficient. Otherwise अगर आपको कोर्स नहीं लेना है तो आप कैसे प्रिपेयर करें? तो देखिए आप जो भी मैं आपको मैगजीन बताऊंगी उसमें से कोई भी दो मैगजीन प्रिपेयर, दो मैगजीन से जो है अपनी करंट अफेयर प्रिपेयर कर लेना, आपका हो जाएगा। This is for prelims, this is for prelims, exclusive, uh, for prelims. आपको जो प्रीलिम्स और मेंस की प्रिपरेशन है फॉर करंट अफेयर वो अलग-अलग करनी होगी। तो आप जो है सबसे आपका अच्छा तरीका क्या है कि ये दो मैगजीन जो है इनको एक बार पढ़ो as a fact, as a one liner, या फिर और ACE UPPSC का कोर्स ले लो प्रीलिम्स के लिए, ये हो गया। अदरवाइज एंड, uh, ये पढ़ी प्रीलिम्स के लिए एंड फिर प्लस मेंस के लिए एक मैगजीन पढ़ लो। मेंस के लिए कोई भी एक मैगजीन जैसे इनसाइट हो गया या फिर विजन हो गया। तो ये जो है ये मंथली आप पढ़ते चलो तो आपका जो है आप कुछ और पढ़ने की फिर आपको ज़रूरत नहीं है। This is more than sufficient for मेंस के लिए कोई एक मैगजीन पढ़ लो और प्रीलिम्स के लिए कोई भी दो मैगजीन पढ़ लो, क्योंकि एक में जो पूरे फैक्ट्स हैं वो कवर नहीं होंगे, तो आपको दो तो रेफर करनी ही होगी। और इसको सिर्फ आपको एज अ वन लाइनर की फॉर्म में पढ़ना है, तो आपको वन लाइनर की फॉर्म में पढ़ना है। तो यहाँ जो है आपकी कोई भी दो मैगजीन होगी, जैसे दृष्टि आई ए एस है, एक दृष्टि आई ए एस पढ़ ली या क्रॉनिकल आई ए एस, इन दोनों में से एक पढ़ ली, जो भी आपको जो भी पढ़ने में आपको अच्छी लगती हो, जो भी आपको अच्छी लगती हो वो पढ़ ली। दृष्टि आई ए एस Hindi English दोनों में आती है, तो आपने एक ही मैगजीन पढ़ ली। दूसरा है आपकी आती है ई दृष्टि, ई दृष्टि इंग्लिश में आती है और घटना चक्र जो है वो हिंदी में आती है, तो आप ई दृष्टि या घटना चक्र में से एक पढ़ लेंगे और साथ में आप प्रतियोगिता दर्पण। तो आप ऐसा करेंगे कि जो दृष्टि आई ए एस है, दृष्टि आई ए एस है और, और क्रॉनिकल, इसमें से एक मैगजीन पढ़ लो, प्लस इसके साथ जो है ई दृष्टि और पीडी में से एक पढ़ लो। तो देखो इससे क्या होगा, दृष्टि आई ए एस जो है वो आपका थोड़ा सा ये जो है ये थोड़ा आपका एनालिटिकल एस्पेक्ट जो है एग्जाम में उसको कैटर करेगी, साथ में ये जो है ये वाली मैगजीन जो है वो आपका, ये वाली मैगजीन जो है वो आपका फैक्चुअल जो है वो कैटर करेगी। तो ई दृष्टि और पीडी में से एक पढ़ लो, वो फैक्चुअल के लिए हो गई, और ई दृष्टि आई ए एस और क्रॉनिकल पढ़ लो, वो आपकी एनालिटिकल के हो गई। और बाकी आपको मेंस के लिए तो अलग से आ, आप मेंस के लिए पढ़ोगे। तो अगर आपको ये पढ़ना है तो आप ये पढ़ सकते हो, अदरवाइज इसकी जगह इट्स एक कंबाइंड कोर्स है ACE UPPSC का, आप वो ले लो, तो आप वो ले लो, तो this is more than sufficient. तो आप इनमें से कुछ भी कर सकते हो कि जो भी आपको, आप देखो अभी कौन सी मैगजीन अच्छी लगती है वो उस हिसाब से जो मतलब कौन सी पढ़ने में आप जो है कंफर्टेबल हो, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है हम फॉन्ट देखते हैं, ये सब देखते हैं, तो जो भी मैगजीन आप पढ़ने में कंफर्टेबल हो उसको पढ़ो। हाँ, लास्ट क्वेश्चन ये है कि जो एक बुक आती है वो दृष्टि, ई दृष्टि की जो आंख आई जिस पे बुक पे बनी रहती है, वो एक बुक आती है ना, कि वो पढ़ें या ना पढ़ें। देखो मेरा मानना ये है कि आप जो है मंथली जो मैगजीन्स हैं, मंथली मैगजीन्स हैं उनको कवर करते हुए चलो, मंथली मैगजीन्स हैं उनको कवर करते हुए चलो कि आ, जैसे आ, आपने नवंबर की पढ़ ली, दिसंबर की पढ़ ली, इस तरह से पढ़ते हुए चलो। क्योंकि पता है क्या होता है, ये ई दृष्टि जो है, आ, जो आई वाली है, जो कंपाइलेशन आती है वन ईयर की, ये बिल्कुल लास्ट में आती है। लास्ट मतलब fifteen to twenty days before exam.
और उस टाइम इतना सब कुछ होता है ना पढ़ाई करने के लिए, इतना सब कुछ होता है आपको याद करने के लिए, आपको रिवाइज करने के लिए, ये आपको जो है एक पैनिक मोड की सिचुएशन में डाल देती है। ये आपको पैनिक मोड की सिचुएशन में डाल देती है। तो आपको, मुझे नहीं लगता कि इस मैगजीन को जो है वो आपको रेफ़र करने की ऐसे ज़रूरत है। आप इसको पता है क्या कर सकते हो, एक लास्ट टाइम के लिए रिवीजन के लिए रख सकते हो कि जैसे अगर आपने ये मंथली मैगजीन पढ़ रखी है तो आप क्या करो, जब ये मैगजीन निकले उसके बाद जो है एक बार आ, मतलब दो तीन घंटे इस मैगजीन को दो, सब सारे पेजेस ना स्क्रॉल कर लो कि हाँ अच्छा ये भी पढ़ रखा है, ये भी पढ़ रखा है, ये भी न्यूज़ पता है, ये भी न्यूज़ पता है, ये भी न्यूज़ पता है, सारी न्यूज़ पता है, अच्छा ये कुछ नया दिखा, ये कुछ नया फैक्ट दिखा, उसको स्टार मार्क लगा लो या कुछ लगा लो, अंडरलाइन कर लो कि ये नया फैक्ट दिखा। या फिर आ, आप अगर आप मंथली मैगजीन या पढ़ रहे होगे तो आपको जो है मुझे लगता है कि 10-15 कुछ नए फैक्ट मिल सकते हैं। तो इनको एक पेपर पे लिख लो या कहीं और लिख लो इस मैगजीन से उतार के। अदरवाइज इस जो मैगजीन है उसकी इतनी रेलेवेंस नहीं है। अगर आप मंथली मैगजीन ये फॉलो कर रहे हो तो इस मैगजीन की जो है इतनी कोई रेलेवेंस नहीं है। वैसे भी आप बिल्कुल लास्ट मोड पे आपको ये पढ़ने को मिलती है और ये आपको जो है एक पैनिक मोड में डाल देती है। इससे अच्छा कि आप सब कुछ धीरे धीरे सब कुछ कवर करते हुए चलो और उससे जो भी अपना सब कुछ कवर करते हुए चलो, उसका रिवीजन करते हुए चलो, तो वो आपके लिए लास्ट में अच्छा होगा। आ, आ, वो सही नहीं है कि बिल्कुल लास्ट में बिल्कुल ई दृष्टि खोल के बैठ गए हैं, वो आय वाली जो आती है लास्ट में दस पंद्रह मिनट दिन पहले, और फिर उसके बाद उसको तैयारी कर रहे हैं और बाकी सारा कुछ रिवीजन के लिए बचा है। ई दृष्टि भी अगर आप ये आंका दस पंद्रह दिन पहले जो आती है आप वो लोगे तो कम से कम इसका थ्री टाइम आपको रिवीजन करना पड़ेगा, थ्री टाइम रिवीजन करना पड़ेगा। इतने शॉर्ट टाइम में जो है इसका रिवीजन करना इट्स नॉट अ, मुझे नहीं लगता कि सही चीज़ है। इट्स बेटर कि आप इनमें से कोई दो मैगजीन पढ़ लो या फिर आप ACE UPPSC का कोर्स ले लो, आप जो है करते हुए चलो। तो ये जो है बेटर ऑप्शन है, तो आप इसको ये फॉलो कर सकते हैं। और आ, मुझे लगता है कि आप इसको ऐसे फॉलो करेंगे तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा ईजी रहेगी चीज़ें। तो आप इसको ऐसे देख सकते हैं। आ, इस मैगजीन को आप अवॉइड कर सकते हैं। देखो इंग्लिश वाले तो जो है उसको इंग्लिश वाले तो कर ही सकते हैं, Hindi वाले एक बार मतलब लास्ट टाइम में आप इसको देख लो। इंग्लिश वाले में क्या है, एक तो ये कि Hindi में आती है, Hindi में आती है, आपको डबल टाइम लेती है आपकी माइंड में प्रोसेसिंग करने के लिए, आपको जो आपका बिल्कुल आपको जिससे आपकी रिमेम्बरेंस रहे और ये रहे, तो it's it is taking double time in your mind. तो it's better to avoid, it's better आप मंथली मैगजीन जो है अभी से ही तैयारी करते हुए चलो और लास्ट टाइम के लिए आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा उसको रिवाइज करना। तो आप इसको ऐसे देख सकते हैं और आप इसको ऐसे देख सकते हैं और ये आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। Okay, thank you and all the best.